चलिए दोस्तों बात करते हैं एच डी एफ सी कंपनी के बारे में। दोस्तों एक बड़ी खबर निकल के आ रही है और बड़ी खबर का बड़ा इंपैक्ट अब आपको सोमवार के कारोबार में देखने को मिल सकता है। पहले तो सबसे पहले मैं आपको एक बात बता देना चाहता हूँ, तो ये कंपनी जो है एच डी एफ सी कंपनी, ये टाटा की कंपनी है और आप जानते हैं कि टाटा इन दिनों चर्चाओं में है क्योंकि लगातार इम्प्रूवमेंट हमें देखने को मिल रहा है टाटा की बाकी अदर कंपनियों में। तो अगर एच डी एफ सी की नॉर्मली बात करें तो अच्छा खासा मोमेंटम हमें इस कंपनी के अंदर लगातार दिखाई देता है। देखिए अभी फ़िलहाल में एक महीने का चार्ट पैटर्न जरूर हम लोगों को अप एंड डाउन दिखाई दे रहा है। देखिए ज़्यादा गिरावट इसके अंदर नहीं दिखाई दे रही है, ना ही ज़्यादा बढ़त हम लोगों को दिखाई दे रही है। बट अगर हम देखें तो ओवरऑल हम लोगों को पिछले छः महीने में अच्छे खासे रिटर्न इस कंपनी के द्वारा अब तक प्राप्त हुए हैं। स्टॉक्स आपको लॉन्ग टर्म में सिर्फ ऊपर की तरफ ही मूव करता हुआ नजर आता है, चाहे छः महीने के चार्ट पैटर्न हो, चाहे एक साल के हों, पाँच साल के हों या फिर इससे ज़्यादा। तो अगर एक साल का देखें तो एक साल में भी आपको अच्छा खासा मोमेंटम कंपनी के अंदर दिखाई दे रहा है। लगातार जो है ग्रोथ कंपनी के अंदर देखने को मिल रही है। 62% से ज़्यादा के पॉजिटिव रिटर्न आपको दिखाई दे रहे हैं। इसी तरीके से दोस्तों अगर बात करें पिछले पाँच साल की, तो पाँच साल के दौरान भी आपको अच्छा खासा मोमेंटम कंपनी के अंदर देखने को मिल चुका है। मात्र एक हज़ार रुपये के आसपास ये स्टॉक्स हुआ करता था, वहाँ से अच्छे खासे रिटर्न जो है आपके इसके अंदर देखने को मिल चुके हैं। तो पाँच साल में आपका जो पैसा था एक सौ चौंतीस परसेंट से ज़्यादा कर दिया। देखिए दो, दो गुना पैसा जो है कंपनी ने किया है। तो ना तो कोई म्यूचुअल फंड से आपका पैसा कर सकता था और ना ही आप किसी एफडी के अंदर जो है दोगुना पैसा कर सकते थे पाँच साल के दौरान। बट इस कंपनी ने जो है पैसा पाँच साल में दोगुना किया है। बहुत ही बेहतरीन ये कंपनी मानी जाती है। अगर लॉन्ग टर्म का चार्ट पैटर्न भी आप देखेंगे ना तो आपको लगातार जो है इस कंपनी के अंदर ग्रोथ ही दिखाई दे रही है। ओवरऑल मोमेंटम पॉजिटिव है। पिछले अगर देखें जब से कंपनी जो है स्टार्ट हुई है, मैं कह रहा हूँ कि जब से N S E B S E में स्टॉक लिस्ट हुआ है उन्नीस सौ निन्यानवे से लेकर अगर अब तक की स्थिति देखें तो ग्यारह हज़ार चार सौ दस परसेंट से ज़्यादा के पॉजिटिव रिटर्न आपको कंपनी के द्वारा अब तक देखने को मिल चुके हैं। तो लॉन्ग टर्म में बहुत ही बेहतरीन ये कंपनी हम लोगों को दिखाई दे रही है। अब ये जो बड़ी खबर हम लोगों को प्राप्त हो रही है, कहीं ना कहीं स्टॉक्स के अंदर एक बड़ा धमाका हम लोगों को देखने को मिलने वाला है। चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं उस बड़ी खबर के बारे में। दोस्तों ये जो बड़ी खबर हम लोगों को प्राप्त हो रही है ये आज की खबर है, चार बज के एक मिनट के आसपास ये खबर हम लोगों को मिली है। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको एक बात बता देना चाहता हूँ कि कोई भी खबर जब बाजार के अंदर आती है तो कहीं ना कहीं आपको हलचल जरूर देखने को मिलती है। बट कुछ खबरें ऐसी होती हैं जो हम लोगों को कई बार मिल भी नहीं पाती हैं और स्टॉक्स के अंदर हम लोगों को तेज़ी देखने को मिलती है। जब मार्केट बंद हो जाता है तब पता चलता है कि स्टॉक्स के अंदर जो तेज़ी देखने को मिली है उसके पीछे क्या कारण निकल के आ रहा था। तो फिलहाल में दोस्तों आपको इसी तरीके की लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन इस चैनल पर मिलती रहती है, तो कोई भी जो है न्यूज़ आपसे मिस ना हो इसलिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके रख सकते हैं। साथ ही में बेल आइकन जरूर हिट कर लीजिएगा ताकि सारी वीडियो के नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिल सके। अब दोस्तों अब नज़र डाल लेते हैं इस खबर के बारे में, तो क्या चीज़ इसके अंदर निकल के आ रही है। देखिए फिलहाल में जो कंपनी है बहुत ही बेहतरीन कंपनी हम लोगों को दिखाई दे रही है। तो कंपनी ने अनाउंस किया है कि इंडिविजुअल लोन ग्रोथ बढ़ती हुई नजर आ रही है, उसमें इंप्रूवमेंट देखने को मिल रहा है जनवरी से लेकर मार्च क्वार्टर 2021 में। तो इन्होंने यहाँ पे अमाउंट भी बताया है कि लगभग 7,503 करोड़ रुपए के आसपास अमाउंट जो है बैंकिंग सब्सिडी के माध्यम से जो है कंपनी को मिला है।
तो देखिए अब काफ़ी बड़ा प्रोस्पेक्टस कंपनी का निकल के आ रहा है, जिस तरीके से बिजनेस मोमेंटम हम लोग को मजबूत होता हुआ नजर आ रहा है, तो अब नज़र कहीं ना कहीं होने वाली है क्यू फोर के नंबर्स पर। दोस्तों आप जानते हैं कि अगर हमें इंप्रूवमेंट देखने को मिल रहा है, अब क्यू फोर का सीजन स्टार्ट होने वाला है, तो स्टॉक्स के अंदर धीरे धीरे करके मोमेंटम स्टार्ट हो जाएगा ऊपर की तरफ, तो पैसा मोटा बनने वाला है। इस चीज़ को आप थोड़ा सा ऑब्जर्व कर सकते हैं। बट खरीदने से पहले शर्त वही है, आपको खरीदारी कम कम करनी है और सिर्फ नीचे की तैयारी करके चलनी है। दोस्तों बहुत ही बेहतरीन कंपनी हम लोगों को दिखाई दे रही है लॉन्ग टर्म के अंदर, बट कहीं ना कहीं मैं फिर भी आपसे कहना चाहता हूँ कि ज़रूरी नहीं है कोई आपको बता रहा है कि कंपनी बेहतरीन है, बट फिर भी आपको खुद की एनालिसिस करनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है दोस्तों। क्योंकि फ़िलहाल में क्या है कि आपने देखा है कि STOCK MARKET के अंदर जिस तरीके से कई बार हम लोगों को ऊपर नीचे के उल्टे सीधे चार्ट पैटर्न बनते हुए नजर आते हैं, तो लॉन्ग टर्म में निवेश करने से पहले मैं आपसे बार-बार कहता रहता हूं कि कम कम निवेश करना है और दूसरी बात यह है कि खुद की एनालिसिस करनी है। तो देखें तो लगभग मार्केट में वैल्यू कंपनी की किस तरीके से दिखाई दे रही है, चार लाख छप्पन हज़ार करोड़ से ज़्यादा मार्केट वैल्यू दिखाई दे रही है। दूसरी बात यह है कि कंपनी के ऊपर अगर हम देखें तो इस समय डिविडेंड भी कंपनी हम लोगों को दे रही है, डिविडेंड यील्ड दिखाई दे रही है लगभग पॉइंट एट थ्री परसेंट के आसपास। जो इस साल का नेट प्रॉफिट है लगभग सत्रह हज़ार करोड़ के आसपास नेट प्रॉफिट भी दिखाई दे रहा है। अर्निंग पर शेयर इकसठ रुपये के आसपास चल रहा है। ऑपरेटिंग रेवेन्यू की बात करते हैं तो अट्ठावन हज़ार करोड़ से ऊपर दिखाई दे रहा है। आर ओ सी मजबूत है, सेल्स ग्रोथ लगातार हो रही है, प्रॉफिट ग्रोथ बढ़ती हुई नजर आ रही है। तो फिलहाल में चार्ट पैटर्न से आपने अंदाज़ा लगा ही लिया है, लगातार स्टॉक्स के अंदर हम लोगों को ऊपर की तरफ मोमेंटम दिखाई दे रहा है, पिछले एक साल से लगातार ग्रोथ दिखाई दे रही है। और दूसरी बात यह है कि अगर बात करें इस सेक्टर में कौन से नंबर पे ये कंपनी हम लोगों को दिखाई दे रही है, तो नंबर वन पे ये कंपनी हम लोगों को दिखाई दे रही है। उसके बाद में काफ़ी सारी कंपनियां आती हैं। अब दोस्तों जानने की कोशिश करते हैं कि किस तरीके का परफॉर्मेंस हमें कंपनी के अंदर दिखाई दे रहा है। देखिए पिछले पाँच सालों से बिल्कुल भी मौका नहीं दिया है, सोलह परसेंट से ज़्यादा की तेज़ी आपको देखने को मिल रही है इनकम के अंदर। तीन साल में अगर देखते हैं तो इक्कीस परसेंट से ज़्यादा की तेज़ी देखने को मिली है, एक साल में भी पॉजिटिव मोमेंटम देखने को मिल रहा है। और अगर बात करते हैं प्रॉफिट की तो लगातार कंपनी का प्रॉफिट भी बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। पिछले पाँच साल, तीन साल और एक साल में मोमेंटम हमें कंपनी के अंदर पॉजिटिव दिखाई दे रहा है। इसी तरीके से अगर रिटर्न ऑन इक्विटी की देखते हैं तो इसके अंदर भी हम लोगों को स्थिति पॉजिटिव दिखाई दे रही है, आर ओ सी की स्थिति भी पॉजिटिव दिखाई दे रही है। देखिए मैंने आपको स्टार्टिंग में बता दिया था लगातार जो है अच्छा खासा मोमेंटम कंपनी के अंदर अब तक हमें देखने को मिला है। अब दोस्तों अगर बात करें शेयर होल्डिंग पैटर्न्स की तो जो प्रमोटर्स हैं वो इसके अंदर ज़ीरो हैं। कहने का मतलब ये कि कंपनी के अंदर कोई भी प्रमोटर्स नहीं है। तो फिलहाल में अगर सबसे ज़्यादा होल्डिंग की बात करते हैं तो इकहत्तर दशमलव नौ पाँच परसेंट के आसपास एफ आई एस यानी कि विदेशी निवेशकों की इसके अंदर होल्डिंग बनती हुई नजर आ रही है। और उसके बाद सत्रह दशमलव बारह परसेंट के आसपास देखने को मिल रही डी I S की पब्लिक की होल्डिंग आपको देखने को मिल रही है लगभग दस साढ़े दस परसेंट के आसपास। अदर्स में म्यूचुअल फंड्स वगैरह इसके अंदर हम लोगों को कारोबार करते हुए नजर आते हैं।
अब दोस्तों नतीजों पर देख लेते हैं कि किस तरीके के बदलाव देखने को मिले हैं। देखिए अभी जो हाल फिलहाल में नतीजे डिक्लेयर हुए थे कंपनी के, यानी कि क्यू थ्री के जो नंबर्स आए थे, उसके अंदर जो ऑपरेटिंग रेवेन्यू हम लोगों को दिखाई दे रहा है वो कि पिछले क्वार्टर से हम लोगों को थोड़ा सा कम दिखाई दे रहा है। पिछले क्वार्टर में आपको दिखाई दिया था लगभग ग्यारह हज़ार सात सौ सत्ताईस करोड़ के आसपास, और अगर दिसंबर 2020 की बात करते हैं तो ग्यारह हज़ार सात सौ सात करोड़ रुपए के आसपास निकल के आ रहा है। बट अगर प्रॉफिट में देखें तो प्रॉफिट कंपनी का बढ़ता हुआ नजर आया है क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे, तो इंप्रूवमेंट देखने को मिल रहा है कंपनी के अंदर। इसी तरीके से देखें तो लॉन्ग टर्म में ये कंपनी हम लोगों को किस तरीके से दिखाई दे रही है। 2016 से लेकर अगर अब तक की स्थिति देखें कंपनी के अंदर हम लोगों को क्या-क्या चेंजेस दिखाई दे रहे हैं, तो आपको साफ-साफ दिखाई दे रहा है ऑपरेटिंग रेवेन्यू तीस हज़ार करोड़ के आसपास आपको देखने को मिल रहा था 2016 के अंदर। कोई भी मौका नहीं दिया है कंपनी ने, लगातार जो है ग्रोथ की है। 2017 के अंदर ही बढ़कर तैंतीस हज़ार करोड़ का डेटा आपको दिखाई दिया, वापस से चालीस हज़ार करोड़, तिरालीस हज़ार करोड़, और अगर अभी हाल फिलहाल की बात करते हैं तो अट्ठावन हज़ार करोड़ के आसपास देखने को मिल रहा है। तो साफ-साफ दिखाई दे रहा है कंपनी के अंदर इंप्रूवमेंट चल रही है, 2016 से लेकर अब तक ग्रोथ दे, देखने को मिल रही है। इसी तरीके से अगर प्रॉफिट की स्थिति देखें तो देखिए लगभग सात हज़ार करोड़ के आसपास आपको प्रॉफिट दिखाई दे रहा है 2016 के अंदर, और अगर अभी हाल फिलहाल की बात करते हैं तो सत्रह हज़ार सात सौ उनहत्तर करोड़ के आसपास देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर भी आपको संकेत पॉजिटिव दिखाई दे रहे हैं, पिछले साल से भी स्थिति हम लोगों को मजबूत दिखाई दे रही है। अब दोस्तों जानने की कोशिश करते हैं कि कंपनी ने हम लोगों को कब कब डिविडेंड दिया है। देखिए कंपनी बहुत ही बेहतरीन है, रिटर्न काफ़ी अच्छे आपके इसके अंदर बनते हुए नजर आते हैं, बट सारी कहानी होने वाली है लॉन्ग टर्म की, तो मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ। तो कंपनी ने लगातार जो हम लोगों को डिविडेंड दिया है 2018 से लेकर अब तक लगातार डिविडेंड प्रोवाइड कराती हुई चली आ रही है। इससे पहले भी कंपनी ने डिविडेंड दिया है, बट यहाँ पे जो है डेटा शो नहीं है, जितना डेटा अवेलेबल है वो मैं आपको बता रहा हूँ। 2018 के अंदर दो बार कंपनी हम लोगों को दे चुकी है, 2019 के अंदर भी दो बार कंपनी हम लोगों को डिविडेंड दे चुकी है, 2020 के अंदर कंपनी ने लगभग एक हज़ार पचास के आस, एक हज़ार पचास परसेंट के आसपास डिविडेंड डिक्लेयर करते हुए नजर आई थी। तो बहुत ही बेहतरीन ये कंपनी हम लोगों को दिखाई दे रही है। लॉन्ग टर्म के अंदर आप अच्छे खासे रिटर्न जो है इसके अंदर प्राप्त कर सकते हैं, बट आपकी क्वांटिटी कम से कम ही होनी चाहिए। मैं आपको बार बार बताता रहता हूँ, क्योंकि स्टॉक्स के अंदर जब भी गिरावट आपको देखने को मिलती है तो कहीं ना कहीं आप जो है इसके अंदर क्वांटिटी ऐड कर सकते हैं, और कम शेयर्स होंगे तो अच्छा खासा मूवमेंट आपको देखने को मिलेगा, तो आप घबराएंगे नहीं। ये सारी चीज़ आपको सही तरीके से ऑब्जर्व कर लेनी चाहिए। दोस्तों एक मौका आपको UPSTOX कंपनी के अंदर भी मिल रहा है। देखिए Demat Account ओपन कराने के लिए काफ़ी सारे निवेशक परेशान रहते हैं, बट फिलहाल में यहाँ पे कंपनी हम लोगों को एक ऑफर दे रही है, फ्री में Demat Account ओपन हो रहे हैं। और दूसरी बात यह है कि कंपनी लॉन्ग टर्म में डिलीवरी का कोई भी चार्ज आपसे नहीं लेती है। आप चाहे एक दिन होल्ड कर लें, चाहे हज़ार दिन होल्ड कर लें, आपको कोई भी एक्स्ट्रा चार्ज कंपनी को नहीं देना है, क्योंकि काफ़ी सारी कंपनियां लॉन्ग टर्म में डिलीवरी चार्ज लेती हैं, बट UPSTOX के अंदर ये बेहतरीन फैसिलिटी हम लोगों को मिल रही है। अगर इसके अंदर Demat Account ओपन कराना चाहते हैं तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दिया हुआ है, वहाँ से जाकर आप सीधे अकाउंट ओपन करा सकते हैं। दोस्तों अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब करके रख लेना ताकि नई वीडियो के नोटिफिकेशन सीधे आपके मोबाइल पर मिल सकें। Thank you so much for watching.